जब ठंड बहुत ज़्यादा होने लगती है तो इंसान का ब्लैंकेट से निकलने का मन ही नहीं करता, बस यही दिल करता है कि ब्लैंकेट में पड़े रहो और एनर्जी ड्रिंक भी पीते रहो साथ में। तो ठंड का वो एनर्जी ड्रिंक क्या है? वो है बहुत ही लाजवाब चाय, मतलब गाढ़ी चाय और टेस्ट में परफेक्ट फ्लेवर वाली चाय अगर मिल जाए तो वाजिबा मज़े ही मज़े हैं। तो ये चाय इतनी ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल बनकर रेडी होती है। इसमें मैं मैंने एक सीक्रेट ingredents डाला हुआ है जिसे आपको देखने के लिए स्टार्टिंग से लेके एंड तक फॉलो करना होगा। Hi friends, welcome to sadaf crispy cooking zone. तो आज मैं बनाऊंगी बहुत ही एनर्जी वाली चाय। तो मैंने तीन कप पानी लिया है, मुझे चाय कप चार कप चाय बनानी है, तो जिसके लिए मैंने तीन कप पानी डाला हुआ है। गैस को मैंने हाई फ्लेम पर कर दिया है ताकि पानी में बहुत अच्छे से बॉयल आए। और कुछ काली मिर्च और छोटी इलायची के दानों को मैंने क्रश कर लिया है और थोड़ा अदरक का टुकड़ा भी मैंने इसमें ग्रेट करके डाल दिया है। अब आपको वेट करना है उबाल आने का, यानी बॉयल होने तक इसका इंतज़ार कीजिएगा। एक मिनट बाद ये अच्छा सा इसमें बबल्स बनने लगेंगे। जैसे ही इसमें बबल्स आने लगे, बस इसमें आपको चार चम्मच चाय पत्ती डालना है। मेरा जो स्पून है वो बहुत छोटी साइज़ का है, मैं इसी हिसाब से करती हूँ, एक कप में एक चम्मच डालती हूँ बस। ये बहुत अच्छा परफेक्ट मेज़रमेंट है। अब इन्हें दो मिनट के लिए तेज़ आंच पर बॉयल करना है, फिर आंच कम कर देना है और तीन मिनट के लिए हल्की आंच पर इसे खुद ही दम देना है। चाय में आप कहो कि दम कैसा, लेकिन एक बार इस तरीके से बना कर देखो आप, बहुत टेस्टी होता है। बस मैंने एक कोयले को जलाया और जलाकर मैंने फिर से उसी ढक्कन उठाकर उसमें डाल दिया, तो इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। एक मिनट बाद ढक्कन हटाइए, आप चाय का कलर अभी देख सकते हो, ये ब्लैक बिल्कुल रेड सी हो गई है। और तीस से चालीस सेकंड बाद इसमें से कोयला निकाल कर हटा दें या डिस्ट्रॉय कर दें। बस चाय को इतना पकाना है ताकि पानी जो है वो दो कप हो जाए। तो पानी दो कप हो गया है। अब साथ ही साथ मैं इसमें दो कप दूध ऐड करूंगी। दूध जो होगा आपका बिल्कुल मलाई वाला फुल क्रीम होना चाहिए। और इसे तेज़ आंच पर, मतलब इसको उठक बैठक करानी है चाय को, दो तीन बार चार बार इसे ऐसे उठक बैठक कराइए। जब भी चाय बॉयल हो फ्लेम को आप लो कर दीजिए। जैसे ही चाय नॉर्मल हो टेम्परेचर आप हाई कर दीजिए। बस ऐसे ही करते करते एक मिनट के लिए आपको उबालना है ताकि चाय में बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाए और आपको बिल्कुल ऐसा फील आए कि आप तंदूरी चाय पी रहे हो।
फ्रेंड, जैसे जैसे मैंने कहा है सेम आप वैसा ही करना और ये कोयले वाला स्टेप डाल के बिल्कुल मत भूलना। अब मैंने गैस बंद कर दिया है, इसे 10 से 12 सेकंड के लिए ढक दिया है। 12 सेकंड बाद आप चाय का कलर देख सकते हो फ्रेंड्स, इसमें कुछ भी मैंने एडिटिंग नहीं किया है। ये आप कलर देखो कितनी गाढ़ी और झाग वाली चाय बनकर तैयार हुई है। ये इतनी ज़्यादा टेस्टी थी कि मैं आपसे बता नहीं सकती, आपको ख़ुद ये चाय पी कर देखना होगा कि ये कितनी ज़्यादा टेस्टी है। मेरे वहाँ ये सबको बहुत पसंद आती है और ये पीने के बाद आपके मुंह का जो फ्लेवर होता है वो आधे घंटे तक ही बहुत ही अच्छा होता है। तो जब भी आपको ऐसा लगे तो आप प्लीज़ ये चाय बना कर देखो और पी कर बताओ मुझे कि कैसी लगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को like, comment, share and subscribe. Bye bye, thank you for watching.